जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन करते हैं हम आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। तो बच्चा लोग, आज बात करेंगे हम डेप्रिसिएशन का, और ये डेप्रिसिएशन वाकई में बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, जैसा कि आप लोग जान ही रहे हो। और बात आपके अगर एग्ज़ाम की हम करें तो मान के चलो डेप्रिसिएशन का क्वेश्चन तो आना कन्फर्म ही है। चाहे हम इसके थ्योरी के पोर्शन की बात करें बेटा, चाहे हम इसके प्रैक्टिकल पोर्शन की बात करें, दोनों में से कोई ना कोई एक तो आएगा। और कभी-कभी तो ऐसा होगा कि भैया थ्योरी से भी पूछते हैं सवाल और आपके प्रैक्टिकल से भी सवाल पूछते हैं। तो हम सबसे पहले आपको क्या करते हैं, प्रैक्टिकल कराते हैं, देन उसके बाद आपको हम थ्योरी कराएंगे। देखो बेटा, जब आप डेप्रिसिएशन की बात करते हो तो पहले तो ये जान लो कि इस चैप्टर में हम लोगों को पढ़ना क्या-क्या है। जब भी हम डेप्रिसिएशन की बात करेंगे बेटा, तो डेप्रिसिएशन में हमें सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि भाई डेप्रिसिएशन होता क्या है, इसके मीनिंग क्या-क्या है, इसके कॉजेज़ क्या-क्या होते हैं, हम डेप्रिसिएशन क्यों लगाते हैं, या जिसे आप need for the providing the depreciation कहते हैं, या फिर factor determining the amount of the depreciation, ठीक है। और फिर उसके बाद आपका मेथड एंड लास्ट क्या है आपका जर्नल एंट्री, ठीक है बेटा। तो हम क्या करते हैं, आखिरी से चलते हैं। आखिरी से मतलब हम आपको सबसे पहले मेथड कराएंगे एंड देन उसके बाद आपको जर्नल एंट्री कराएंगे एंड देन उसके बाद फिर आपको आप क्या कराएंगे कि डेप्रिसिएशन से रिलेटेड जो आपकी थ्योरी है उसको कराएंगे। बस आप इतना जानिए कि डेप्रिसिएशन का मतलब क्या होता है कि जो वैल्यू, जो एसेट्स की वैल्यू रिड्यूस होती है, तो जितनी भी वैल्यू आपकी रिड्यूस हो रही है वही आपकी क्या कहलाती है, डेप्रिसिएशन कहलाती है। एक एग्जांपल से समझते हैं। जैसे सपोज करिए कि मान लीजिए आपने क्या किया कि एक लाख रुपए का मशीन खरीदा। आपने मशीन कितने का खरीदा, एक लाख रुपए का मशीन खरीदा है। अब साल भर आपने उसको इस्तेमाल किया। अब उस मशीन की वैल्यू मार्केट में मान लीजिए कितने की हो गई, नब्बे हज़ार की हो गई। कितने की हो गई बेटा, नब्बे हज़ार की। तो अगर नब्बे हज़ार की हुई तो इसका मतलब है कि भैया दस हज़ार उसकी वैल्यू क्या हो गई, रिड्यूस हो गई कि नहीं हो गई, दस हज़ार उसकी वैल्यू क्या हो गई, कम हो गई। तो ये जो वैल्यू आपकी कम हुई है इसी को हम कहते हैं आपका डेप्रिसिएशन कहते हैं। क्लियर हो गया इतना पॉइंट, इतना पॉइंट क्लियर हो गया। अब इस दस हज़ार को कैलकुलेट करने के लिए हमें मेथड को समझना पड़ेगा, यानी मेथड ऑफ डेप्रिसिएशन को समझना पड़ेगा। तो सभी लोग क्या करेंगे, जल्दी से हेडिंग लिखेंगे मेथड ऑफ डेप्रिसिएशन। तो जब आप मेथड ऑफ डेप्रिसिएशन की बात करते हैं तो बेसिकली आज हम दो मेथड की चर्चा करेंगे, जिनमें सबसे पहला नाम आता है आपका एस एल एम मेथड और दूसरा नाम क्या आता है आपका डब्ल्यू डी बी मेथड। अरे होते तो कई सारे मेथड हैं, एन्यूटी मेथड भी होता है, मशीन आवर रेट मेथड भी होता है, ठीक है, वैल्यूएशन मेथड भी होता है, कई सारे मेथड होते हैं, लेकिन जो बेसिक इंपॉर्टेंट मेथड है वो आपके क्या है, एसएलएम मेथड है, या जिसे आप क्या कहते हो, डब्ल्यूडीबी मेथड। जब हम एसएलएम मेथड की बात करते हैं तो कुछ बातें आप यहाँ पे जानिए, ध्यान से सुनिएगा। जब हम एसएलएम मेथड की बात करते हैं तो एसएलएम मेथड में जो डेप्रीसिएशन कैलकुलेट होता है, जो डेप्रीसिएशन क्या होता है बेटा, कैलकुलेट होता है, वो ऑलवेज कैलकुलेट होता है ओरिजिनल वैल्यू ऑफ एसेट्स पे। ओरिजिनल वैल्यू ऑफ एसेट्स पे आपका डेप्रीसिएशन क्या होता है, कैलकुलेट होता है। बात इतनी समझ में आ गई। ओरिजिनल वैल्यू ऑफ एसेट्स का मतलब क्या होता है? ओरिजिनल वैल्यू ऑफ एसेट्स का मतलब ये होता है कि जैसे मान लीजिए आपने एक लाख की मशीन खरीदी, तो हर साल जो डेप्रीसिएशन कैलकुलेट किया जाएगा वो एक लाख पे ही कैलकुलेट किया जाएगा। यही कारण होता है कि इस मेथड में जो डेप्रीसिएशन का वैल्यू होता है, जो डेप्रीसिएशन का क्या होता है, वैल्यू होता है, वो ऑलवेज क्या रहता है, फिक्स रहता है। ऑलवेज क्या रहता है बेटा जी, फिक्स्ड रहता है। यानी अगर आपने एक बार दस हज़ार डेप्रीसिएशन निकाल लिया तो अगले साल का भी डेप्रीसिएशन कितना होगा, दस हज़ार होगा। फिर अगले साल का भी डेप्रीसिएशन कितना होगा, दस हज़ार ही होगा। यानी यहाँ पर आपका जो डेप्रीसिएशन का वैल्यू है बच्चे, वो क्या है आपका, फिक्स है। बात इतनी क्लियर हो गई। कुछ बातें और देख लीजिए। जब आप डेप्रीसिएशन मेथड की बात करते हो, एसएलएम मेथड की बात करते हो, तो यहाँ पर वैल्यू ऑफ एसेट्स शब्द समझिएगा, वैल्यू, कई बार ये सवाल पूछा जाता है कि किस मेथड में वैल्यू ऑफ एसेट्स जीरो हो जाती है। एक सेकेंड, चलिए ध्यान देंगे। तो value of assets, value of क्या, एसेट्स, इस मेथड में आपका क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। क्या हो जाता है बेटा जी, जीरो हो जाता है। जीरो होने का कारण क्या है भाई, एक बात बताइए, अगर डेप्रीसिएशन का वैल्यू हर साल फिक्स है, मान लीजिए दस हज़ार दस हज़ार है, तो भैया दस हज़ार को अगर दस सात दस से गुणा करोगे तो एक लाख हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? यानी एसेट्स का वैल्यू एक लाख का खरीदा था, एक लाख का आपने क्या कर दिया, रिड्यूस कर दिया, तो वैल्यू ऑटोमेटिक क्या हो गई, जीरो हो गई कि नहीं हो गई? आपसे एक नंबर का सवाल पूछेगा कि ज़रा बताइए वो कौन सा मेथड है जहां पे वैल्यू ऑफ एसेट्स जीरो हो जाती है, तो आप आंसर क्या देंगे, सर एसएलएम मेथड है वो। वो मेथड कौन सा है आपका, एसएलएम मेथड है। बात इतनी क्लियर हो गई। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं।
अब देखिए, जब आप एसएलएम मेथड की बात करते हो, जब आप किसकी बात करते हो, एसएलएम मेथड की बात करते हो, तो एसएलएम मेथड में हमको डेप्रीसिएशन कैलकुलेट करने के दो रास्ते दिए जाते हैं, या हम डेप्रीसिएशन को दो तरीके से कैलकुलेट करते हैं। पहला तरीका क्या होता है कि आपको डेप्रीसिएशन का रेट दिया रहता है, मतलब when rate of depreciation is given, when rate of depreciation is given, मतलब आपको डेप्रीसिएशन का रेट क्या किया रहेगा, दिया रहेगा। बात क्लियर हो गई। एक दूसरा तरीका कि सर कभी-कभी ऐसा होता है कि रेट ऑफ डेप्रीसिएशन नहीं देता, तो नहीं देता तो परेशान ना होइए, उसका भी आपको तरीका बताएंगे। लेकिन पहले आप ये देखिए कि अगर डेप्रीसिएशन का रेट दिया है तो हम वहां पे डेप्रीसिएशन कैसे कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, तो उसके लिए हम एक छोटा सा फॉर्मूला इस्तेमाल करते हैं, और वो फॉर्मूला क्या होता है आपका, डेप्रीसिएशन इज इक्वल टू, लिखेंगे मेरे साथ, depreciation is equal to value of assets, या वैल्यू ऑफ एसेट्स के जगह आप यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, ओरिजिनल वैल्यू ऑफ एसेट्स। कारण क्या है, अभी अभी बताया कि डेप्रीसिएशन इस मेथड में ऑलवेज ओरिजिनल कॉस्ट पे लगाया जाता है, यानी आपकी परचेजिंग कॉस्ट पे लगाया जाता है। तो आप यहाँ पे लिख दीजिए वैल्यू ऑफ एसेट्स, क्या लिख देंगे, value of assets, value of assets into rate upon hundred into month upon twelve, rate upon hundred into month upon twelve. ये बातें आपको क्या करनी है, याद रखनी है। बात क्लियर हो गई, इतनी बात इतनी क्लियर हो गई। तो वैल्यू ऑफ एसेट्स, इसको हम कलर चेंज कर देते हैं, value of assets into rate upon hundred into month upon twelve. देखिए वैल्यू ऑफ एसेट्स आपको क्वेश्चन में क्या किया रहेगा, दिया रहेगा। रेट ये भी आपको क्वेश्चन में क्या किया रहेगा, दिया रहेगा। मंथ ये आपको फाइंड करना रहेगा। फाइंड करने का मतलब क्या है, जैसे कभी-कभी क्या होता है कि मान लीजिए आपने एक जनवरी को कोई एसेट्स खरीदी, ठीक है, आपने एसेट्स कब खरीदी है, मान लीजिए एक जनवरी को आपने एसेट्स खरीदी, ठीक है भैया, बस एक मिनट रुकिए। आपने क्या किया कि एक जनवरी को एक एसेट्स खरीदी एक लाख रुपए की, ठीक है, एक लाख की एसेट्स खरीदी। क्या नहीं दिख रहा है? अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं। ये वाइट वाला दिख रहा है, ये कलर ही चेंज कर दें, बस दो मिनट रुकिए।
बढ़िया, बस वाइट क्लियर हो गया अब ना, ठीक है। चलिए आइए देखिए, देखो 1 जनवरी को आपने क्या किया कि एक ठो एसेट्स खरीदा। अब हाँ 1 जन को, अब आपने क्या किया कि जो आप बुक्स ऑफ Account अपना प्रिपेयर करते हैं वो प्रिपेयर कब, कब तक करते हैं, 31 दिसंबर तक प्रिपेयर करते हैं। तो ऑब्वियसली 1 जनवरी से लेकर 31 दिसंबर आपको डेप्रिसिएशन कितने महीने का कैलकुलेट करना है, 12 महीने का कैलकुलेट करना है। लेकिन अगर आप एक बात बताओ कि आपने एसेट्स खरीदी है 1 जुलाई को और किताबें आप बंद कर रहे हो कब, 31 दिसंबर को, तो यहाँ पे आप डेप्रिसिएशन कितने महीने का नि-, अ, कैलकुलेट करोगे? यहाँ तो आप कितने महीने का डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करोगे, 6 महीने का करोगे। ठीक उसी प्रकार मान लीजिए आपने 1 दिसंबर को एसेट्स खरीदी और किताबें भी आप कब बंद कर रहे हो, 31 दिसंबर को, तो यहाँ पे डेप्रिसिएशन कितने महीने का कैलकुलेट करोगे, 1 महीने का करोगे। यानी कहने का मतलब ये है कि आपको ये पता होना चाहिए बच्चे कि आप कितने महीने का डेप्रिसिएशन क्या कर रहे हो, कैलकुलेट करना है। क्या 12/12 रखना है या 6/12 रखना है, 1/12 रखना है, ये आपको क्वेश्चन में ही क्या कर देगा, बता देगा। परेशान होने के लिए इसको आपको ज़रूरत नहीं है। बात क्लियर हो गई इतना? चलिए एक छोटा सा क्वेश्चन करते हैं और फिर हम आगे बढ़ते हैं। जैसे सपोज करिए कि आपने क्या किया कि 1 जनवरी 2023 क्या किया कि एक मशीन खरीदी है, 1 लाख रुपए की आपने मशीन खरीदी है, ठीक है। Rate of depreciation, rate of depreciation कितना परसेंट है, 5% है। जो आप बुक्स ऑफ Account बना रहे हैं, जो आप क्या कर रहे हैं, बुक्स ऑफ Account बना रहे हैं, वो आप 31 मार्च तक के लिए बना रहे हैं। मतलब आप अपनी किताबों को कब बंद करते हो, 31 मार्च को बंद करते हो, ठीक है। अब आपसे क्वेश्चन कहता है कि भैया जरा बताओ, calculate the depreciation amount, calculate the depreciation amount. तो सीधी सी बात है, हम अपना फॉर्मूला क्या करेंगे, यहाँ पे पुट करेंगे। हमारा फॉर्मूला क्या है भाई, हमारा फॉर्मूला है वैल्यू ऑफ एसेट्स। हमारा फॉर्मूला क्या है आपका, वैल्यू ऑफ एसेट्स। तो value of assets into rate upon 100 into month upon क्या, 12। भाई वैल्यू ऑफ एसेट्स हमारी कितनी है, 1 लाख। हमने रेट कितना लिखा है, लिया है 5/100। अब फिर कहता है कि मंथ अपॉन 12, तो मैंने क्या कहा कि आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा। अब एक बात बताइए, आप एसेट्स को कब बाय कर रहे हो, 1 जनवरी को। किताबें बंद कब कर रहे हो, तो भैया जनवरी, फरवरी, मार्च, बताओ कितना महीना हो गया आपका, 3 महीना। तो यहाँ पे क्या लिखोगे आप, 3/12। ये मत करना कि 12/12 लिख देना, क्यों? क्योंकि आप डेप्रीसिएशन कितने महीने का निकाल रहे हो? तीन महीने का। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? कोई समस्या तो नहीं? तो ज़रा जल्दी से कैलकुलेट करेंगे। ज़ीरो से ज़ीरो, ये ये काट दिया, इससे काटेंगे तो एक बटा चार आ गया, इसको फिर यहाँ से काटे हम, कितना आ जाएगा आपका भाई? यहाँ पे हमने चलो गुणा कर लेंगे तो यहाँ पे पाँच हज़ार आ जाएगा और पाँच हज़ार गुणे चार करेंगे तो चार से एक आया, फोर वन जा फोर, कितना बचा? एक बचा, आ, फिर ज़ीरो उतरेगा तो कितना हो जाएगा? दो, ठीक है, फिर दो बचा, यही तो होगा। अरे लो भैया ये लो, ठीक है, ये लो, खुश। एक यहाँ पे आया, कितना बचा? ज़ीरो, फिर दो, आठ, फिर फिर ये ज़ीरो, ठीक है ना। अब कितना? फाइव, बीस से बीस, और ये फिर ज़ीरो तो उतर जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा, यानी एक हज़ार दो सौ पचास रुपया आपका पहले बार का डेप्रिसिएशन है। पहली बार का क्या है? डेप्रिसिएशन है। अब जब आप अगली बार का डेप्रिसिएशन निकालोगे तो ज़रा बताना कितने पे निकालोगे नेक्स्ट ईयर। तो नेक्स्ट ईयर जो आप डेप्रिसिएशन निकालोगे वो कितने पे निकालोगे? पूरा का पूरा, क्योंकि एस एल एम फॉलो कर रहे हो, तो एस एल एम फॉलो कर रहे हो तो वही वैल्यू ऑफ एसेट्स कितने की थी? एक लाख। तो एक लाख का फिर पाँच परसेंट, एक लाख का क्या? पाँच परसेंट, और इस बार पूरे के पूरे क्या आपके बारह का बारह महीना। तो भैया जीरो से ये बारह से बारह इधर कट गया, जीरो से जीरो इधर कट गया, तो आपका डेप्रिसिएशन का वैल्यू कितना आ गया? पाँच हज़ार आ गया। बताओ इसमें कोई समस्या तो नहीं ना? इसमें कोई दिक्कत तो नहीं ना? नहीं। तो बस आपको मंथ की कैलकुलेशन को क्या करना है, अच्छे से समझ लेना है। बात क्लियर हो गई बेटा जी? कोई समस्या तो नहीं है? अब चलें आगे हम, चलिए। तो ये था वो कहानी जब आपको वैल्यू ऑफ डेप्रिसिएशन क्या किया रहता था, दिया, सॉरी रेट ऑफ डेप्रिसिएशन आपको क्या किया रहता था, दिया रहता था। क्या किया रहता था? रेट ऑफ डेप्रिसिएशन आपको दिया रहता था। यही कहानी थी ना। चलिए चलिए अब थोड़ा सा आगे देखते हैं। अब अगर सर एक बात बताइए, मान लीजिए रेट ऑफ डेप्रिसिएशन ना दिया हो तो क्या करेंगे सर? अगर रेट ऑफ डेप्रिसिएशन ना दिया हो तो क्या करेंगे सर? तो अगर रेट ऑफ डेप्रिसिएशन नहीं दिया है, when rate of depreciation is not given, तो अगर रेट ऑफ डेप्रिसिएशन नहीं दिया है तो परेशान होने की ज़रा सी भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप यहाँ पे फिर एक फॉर्मूले का इस्तेमाल करेंगे। इसका इस्तेमाल करेंगे एक फॉर्मूले का। इसको मैं मिटा दे रहा हूँ यहाँ से, ठीक है। और वो सर फॉर्मूला क्या है, आइए देखते हैं फॉर्मूला क्या है।
देखिए वो फॉर्मूला है आपका value of assets, value of assets minus scrap value, जिसको हम कबाड़ मूल्य कहते हैं, और डिवाइडेड आपका useful, useful life of assets, useful life of assets. बात क्लियर हो गई। अब देखो आपको वैल्यू ऑफ एसेट्स दिया रहेगा, आपको क्या किया रहेगा, वैल्यू ऑफ एसेट्स दिया रहेगा, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। क्लियर हो गया बेटा जी। वैल्यू ऑफ एसेट्स आपको क्या किया रहेगा, दिया रहेगा। स्क्रैप वैल्यू भी आपको क्या किया रहेगा, दिया रहेगा। ला-, यूजफुल लाइफ ऑफ एसेट्स भी आपको क्या किया रहेगा, दिया रहेगा। अरे भाई सब कुछ आपको दिया रहेगा, बस आपको क्या करना है, इस फॉर्मूले में रखना है और आपका आंसर आपके सामने आ जाएगा। बात क्लियर हो गई इतनी, बात इतनी क्लियर हो गई। आइए एक क्वेश्चन देख लेते हैं, फॉर्मूला नोट करेंगे सभी लोग। चलिए देखिए ज़रा ध्यान से, एक जनवरी, एक जनवरी 2023, एक जनवरी 2023 आपने क्या किया कि 2 लाख का मशीन खरीदा। आपने 2 लाख का क्या किया बेटा, मशीन खरीदा, और मशीन का लाइफ 10 साल दिया है। मशीन का लाइफ कितना साल दिया है, 10 साल दिया है। और end of 10 year, end of 10 year resale value of assets, resale value of assets मान लीजिए 20,000 है। तो ये जो रीसेल वैल्यू ऑफ एसेट्स है ना, इसी को हम लोग स्क्रैप वैल्यू कहते हैं। इसी को हम लोग क्या कहते हैं बच्चे, स्क्रैप वैल्यू कहते हैं। बात समझ में आ गई। तो अब देखो क्या यहाँ पे आपको रेट ऑफ डेप्रिसिएशन दिया है क्या? क्या यहाँ पे आपको रेट ऑफ डेप्रिसिएशन दिया है क्वेश्चन में? अरे नहीं सर, क्वेश्चन में रेट ऑफ डेप्रिसिएशन नहीं दिया है। तो दूसरा वाला फॉर्मूला लगाएंगे। पहले तो ये बताओ मुझे आप लोग कि इसमें हम कितने महीने, चलिए बुक्स ऑफ अकाउंट आप 31 मार्च को बंद कर रहे हो। बुक्स ऑफ अकाउंट आप कब बंद कर रहे हो, 31 मार्च को कर रहे हो, ठीक ना। आओ देखते हैं। तो हमारा फॉर्मूला क्या था, depreciation is equal to value of assets minus scrap value divided आपका क्या, यूजफुल life of assets, useful life of assets. तो वैल्यू ऑफ एसेट्स कितनी है आपकी? दो लाख। स्क्रैप वैल्यू कितनी है आपकी? रीसेल वैल्यू बताइए, बीस हज़ार। Divided useful life of assets कितनी है? दस साल। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा? एक लाख अस्सी हज़ार डिवाइडेड दस करेंगे तो डेप्रीसिएशन कितना आ गया? अठारह हज़ार। लेकिन ये जो डेप्रीसिएशन आया है ये पूरे साल का है। डेप्रीसिएशन जो आया है वो किस कब का है? पूरे साल का है। भाई एक बात बताइए, आप आप एसेट्स कब खरीद रहे हो? एक जनवरी को। किताबें बंद कब हो रही हैं? तो कितने महीने का भी डेप्रीसिएशन निकालना है? तीन महीने का। तो यानी आपको थ्री मंथ का डेप्रीसिएशन निकालना पड़ेगा। डायरेक्ट आप अट्ठारह हज़ार नहीं लिखेंगे, यानी अट्ठारह हज़ार गुणे तीन बटे क्या हो जाएगा? बारह हो जाएगा, तब जाके आपका यहाँ पे काम बनेगा। बात क्लियर हो गई कि नहीं क्लियर हो गई? बात क्लियर हो गई बेटा जी। तो कितना आएगा भाई? काटेंगे तो ऐसे काटेंगे तो एक बटा चार आ गया, इधर से काटेंगे तो कितना आ जाएगा? आ, चार सोलह, हाँ चार चौक सोलह, बचा कितना? दो, चार पंचे बीस, पैंतालीस सौ, राइट। ठीक है, तो पैंतालीस सौ आपका क्या आ जाएगा? Depreciation for the three month आ जाएगा। बताओ कोई समस्या तो नहीं ना इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं? चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। देखो धीरे धीरे आ रहा है समझ में ना, आएगा, परेशान बिल्कुल नहीं होना है, सब कुछ धीरे धीरे आ जाएगा। ठीक है, तो अब एसएलएम मेथड में इससे ज़्यादा कुछ नहीं है, खत्म, एसएलएम मेथड खत्म। सर वो डिस्पोजल वाला आप नहीं बताए, जब एसेट्स को बेचा जाता है, परेशान ना होइए, डिस्पोजल वाला भी आपको बताएंगे, निश्चिंत रहिए आप। ठीक है, अभी फ़िलहाल हम डब्ल्यूडीबी वाला देखते हैं। तो देखो डब्ल्यूडीबी में आपका क्या, डब्ल्यूडीबी, समझो जरा ध्यान से, जब आप डब्ल्यूडीबी की बात करते हो तो यहाँ पे जो डेप्रीसिएशन निकाला जाता है, ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पे जो डेप्रीसिएशन क्या किया जाता है, निकाला जाता है, वो always closing value of assets पे निकाला जाता है, क्लोजिंग वैल्यू ऑफ एसेट्स पे निकाला जाता है। देखिए क्लोजिंग वैल्यू ऑफ एसेट्स का मतलब क्या होता है कि जैसे मान लीजिए आपने एक लाख का एसेट्स खरीदा, दस परसेंट डेप्रीसिएशन काटा, तो वैल्यू कितनी बची? नब्बे हजार। तो जब अगली बार आप डेप्रीसिएशन निकालेंगे तो आप एक लाख पे नहीं निकालेंगे, बल्कि किस बल्कि किस पे निकालेंगे? नब्बे हजार पे, यानी जो आपकी वैल्यू बची है, ठीक है, यानी जो आपकी वैल्यू बची है उस पे आप डेप्रीसिएशन क्या करेंगे बेटा, निकालेंगे। बात क्लियर हो गई बेटा? और एक चीज और सुनना, इस मेथड में जो वैल्यू ऑफ डेप्रिसिएशन है, आपका क्या बोला मैंने, वैल्यू ऑफ डेप्रिसिएशन जो है वो क्या होता रहता है, रिड्यूस हो जाता है। क्या होता रहता है, रिड्यूस होता रहता है। इसी वजह से इसका एक और नाम है रिड्यूसिंग मेथड। इस डब्ल्यू डी बी को एक हम और एक नाम देते हैं डिमिनिशिंग मेथड या रिड्यूसिंग मेथड भी कहते हैं। रिड्यूसिंग मेथड इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ पे वैल्यू ऑफ डेप्रिसिएशन ऑलवेज क्या होता रहता है, रिड्यूस होता रहता है। भाई पहले साल आपने डेप्रिसिएशन घटाया दस हज़ार, दूसरे साल डेप्रिसिएशन आपका आया नौ हज़ार, तीसरे साल डेप्रिसिएशन आया आपका इक्यासी हज़ार। तो देखो डेप्रिसिएशन की वैल्यू क्या होती जा रही है, रिड्यूस होती जा रही है कि नहीं होती जा रही है? तो इसीलिए इसका नाम क्या है आपका, रिड्यूसिंग मेथड। बताओ बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? अच्छा एक चीज़ और सुनना, इस मेथड में, इस मेथड में एसेट्स की वैल्यू कभी भी ज़ीरो नहीं होती। Assets value never be zero, never be zero. Sir क्यों? अरे मान लो दस रुपए की एसेट्स बची है और दस परसेंट डेप्रिसिएशन काटना है, तो दस रुपए का दस परसेंट कितना हो गया, एक रुपया ना। सर नौ रुपया बचा, नौ रुपये पे दस परसेंट काटो कितना आ जाएगा, नौ, ए, मेरे ख्याल से नब्बे पैसा आ जाएगा। तो यहाँ पर value of assets never be zero. बात क्लियर हो गई कि नहीं क्लियर हो गई? क्लियर हो गई बच्चे? चलिए फिर एक चीज़ और आपको बता देते हैं, ये जो एस एल एम मेथड होता है ये incometax के द्वारा अप्लीकेबल नहीं होता। incometax कहता है कि हम इस मेथड को फॉलो नहीं करेंगे, यानी किस मेथड को, एस एल एम को नहीं मानेंगे। लेकिन अगर हम incometax को ये डब्ल्यू डी बी मेथड ले जाके दिखा दें कि सर हम डब्ल्यू डी बी मेथड से इसको सॉल्व करके लाए हैं, तो incometax कहेगा वो के आपका फाइल क्या हो गया है, पास हो गया है। यानी अगर हम अप्लीकेबिलिटी की बात करेंगे, अप्लीकेबिलिटी मतलब कौन सा मेथड आपका incometax के द्वारा प्रमाणित है, तो आप सीधा कहना कि सर डब्ल्यू डी बी मेथड आपका incometax के द्वारा क्या है बच्चे, प्रमाणित है। बात क्लियर हो गई कि नहीं क्लियर हो गई? कोई दिक्कत तो नहीं? चलो फिर इसी बात पे थोड़ा सा हम एक डिफरेंस देख लेते हैं, क्योंकि कई बार आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है। अब चाहो तो आप इन डिफरेंस से, ये जो जितने पॉइंट मैंने लिखाए हैं इनसे आप अपना डिफरेंस क्रिएट कर सकते हो, या फिर चाहो तो आप ये जो डेप्रिसिएशन यहाँ जो डिफरेंस दिया है उससे आप अपना क्वेश्चन में क्या कर सकते हो, कर सकते हो, सॉल्व कर सकते हो। बहुत सी चीज़ें हैं जो मैंने आपको ऑलरेडी बता रखी हैं। जैसे पहला पॉइंट कहता है बेस ऑफ कैलकुलेशन। पहला पॉइंट क्या कहता है आपका, बेस ऑफ कैलकुलेशन। तो ज़रा बताइए यहाँ पर हम एसेट्स कैसे निकालते थे आपका, ओरिजिनल वैल्यू पे निकालते थे कि नहीं निकालते थे? यहाँ पे हम डेप्रिसिएशन कैसे निकालते थे आपका, ओरिजिनल वैल्यू पे। और यहाँ पे हम किस पे निकालेंगे, रिड्यूसिंग बैलेंस पे निकालेंगे।
फिर कहता है determination the calculate the amount. तो यहाँ पे क्या लिखा है, fix amount is a subtract from the account every year until the useful life of the assets, यानी फिक्स अमाउंट ऑफ डेप्रिसिएशन हर साल घटाना है। और लेकिन इसमें क्या कहता है कि amount is the based on the written down value of the assets deducted every year till the useful life of the assets. बात क्लियर हो गई बच्चे। फिर आगे देखेंगे, कहता है zero, uh, zero value of assets. आप बताओ किसमें हम zero of, uh, zero value of assets होती है, एसएलएम में या डब्ल्यूडीबी में? एसएलएम में। इसमें एसेट्स एसएलएम में जीरो हो जाती है और इसमें आपका नहीं होता। फिर कहता है सुटेबिलिटी। एक बात बताएंगे, सुटेबिलिटी का मतलब कहता है कि सर कहाँ पे हम इस मेथड को यूज़ करें। जैसे जो आपकी बिल्डिंग होती है, जो, अ, क्या लिखा है, assets are required less maintenance, यानी जो assets less maintenance, less maintenance मतलब जहाँ पे रिपेयर ज़्यादा नहीं होता। जैसे बिल्डिंग की अगर हम बात करें तो आपका भी अगर घर होता है तो हर साल आप उसको पेंट नहीं कराते हो, पाँच छः साल में एक बार करा देते हो, है ना, या दो तीन साल में एक बार कराते हो। तो ऐसा तो नहीं कि हर साल चलो नया नया पेंट लगाएं, ऐसा नहीं होता ना, दो साल तीन साल तो मिनिमम चाहिए ही चाहिए। तो जहाँ पे लेस मेंटेनेंस ऑफ एसेट्स होती है, ऐसी एसेट्स जो कि लेस मेंटेनेंस हैं, वहाँ पे आप फिक्स मेथड का इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन सर जहाँ पे मेंटेनेंस ज़्यादा होता है, जैसे प्लांट मशीनरी, क्योंकि इनको तो आप हर तीसरे तीसरे महीना आपको सर्विस कराना पड़ता है ना। जैसे गाड़ी अगर खरीदते हो, टू व्हीलर हो या फोर व्हीलर हो, तो तीन चार महीने बाद उसको सर्विस कराना पड़ता है कि नहीं कराना पड़ता? तो ऐसी जगहों पे आप किस मेथड का इस्तेमाल करो, डब्ल्यू डी बी मेथड का इस्तेमाल करो। ठीक है बच्चे, चलो फिर फिर कहता है effect of profit and loss. तो effect of profit and loss की बात करेंगे तो यहाँ पे कहता है इंक्रीजिंग पर एनम, और ये कहता है नो इफेक्ट रिमेन द क्या, कॉस्ट। बात क्लियर हो गई बच्चे। तो अब सर यहाँ पे क्या वो incometax वाला पॉइंट भी लिख सकते हैं क्या, applicability by the income tax? अरे लिखो ना, मना कौन कर रहा है, कौन मना कर रहा है मालिक? आपका अगर कुछ ना याद आए तो फॉर्मूला लिख के चले आना, जैसे दो तीन पॉइंट लिखने के बाद फॉर्मूला लिख देना, वो भी डिफरेंस क्रिएट कर देता है। बात क्लियर हो गई। तो तीन चार नंबर के सवाल यहां से बनते हैं जो आपकी जेब में अब आ चुके हैं। चले आगे हम, आइए कुछ और बातें सीखते हैं हम इस डेप्रीसिएशन को लेकर। देखो जब आप डेप्रीसिएशन की बात करते हो तो भाई सीधी सी बात है, आपको एक चीज आनी जरूरी है और वो है आपकी क्या, एसेट्स की जर्नल एंट्री, यानी डेप्रीसिएशन रिलेटेड जर्नल एंट्री। तो हेडिंग जरा सभी लोग डालेंगे, journal entry related to the assets.
या जब हम डेप्रीसिएशन की एंट्री करते हैं, ध्यान से सुनिएगा, जब आप डेप्रीसिएशन की एंट्री करते हो ना तो डेप्रीसिएशन की एंट्री बहुत ईजी है। बस तीन चार पॉइंट आपको याद रखने हैं। कितने पॉइंट याद रखने हैं? तीन चार पॉइंट याद रखने हैं। Point number one, when assets was purchase, when assets was purchase या when assets is a purchase, was छोड़ दो, वॉज हटा दीजिए, when assets is a purchase, ठीक है। जब आप एसेट्स को क्या कर, क्या करते हो, आप खरीदते हो, पहली एंट्री यहां से बनती है। दूसरी एंट्री बनती है when depreciation is charge, जब आप डेप्रीसिएशन क्या करते हो, चार्ज करते हो। तीसरी एंट्री बनती है depreciation amount transfer into profit and loss account. और ये दो जर्नल एंट्री जो आप करेंगे, ये कब करेंगे? एंड ऑफ द ईयर करेंगे। कब करेंगे आप? एंड ऑफ द ईयर करेंगे। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? किसी ने कहा कि भाई डेप्रीसिएशन चार्ज करना है, तो डेप्रीसिएशन कब चार्ज किया जाएगा? सर जब साल समाप्त होने वाला होगा, यानी इकतीस मार्च या फिर इकतीस दिसंबर। सर डेप्रीसिएशन के अमाउंट को ट्रांसफर करना है, मैंने कहा कहाँ? सर पीएल में। कब करेंगे? एंड ऑफ द ईयर, यानी इकतीस मार्च या फिर आपका क्या, इकतीस दिसंबर। बात क्लियर हो गई। सर वो एसेट्स खरीदने वाली एंट्री करनी है, अब तो ठीक है ना, एसेट्स खरीदने वाली जब खरीदोगे तो एंट्री कर देना। अब कब खरीद रहे हो ये तो क्वेश्चन बताएगा ना, ये तो क्वेश्चन बताएगा कि एक जनवरी को खरीद रहे हो, एक अप्रैल को खरीद रहे हो, एक अक्टूबर को खरीद रहे हो। जब भी, भी खरीदोगे तो आप एंट्री खरीद कर लेना, किसकी? परचेज की, सॉरी एसेट्स के परचेज की। अब यहां पर आपको एक चीज समझनी है कि जब आप एसेट्स खरीदते हैं तो या तो आप एसेट्स कैश में खरीदते हैं या तो आप एसेट्स किस में खरीदते हैं, क्रेडिट में खरीदते हैं। या ये भी हो सकता है कैश भी रहे और क्या हो सकता है, क्रेडिट भी हो सकता है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको कंफ्यूज जरा सा भी नहीं होना है। ध्यान से देखिए, जब आप एसेट्स खरीदेंगे तो आप एंट्री क्या करेंगे, एसेट्स अकाउंट डेबिट। और अगर कैश में खरीद रहे हैं तो क्या लिख देंगे, टू कैश। सर मान लो हमने चेक से पेमेंट किया, तो अगर चेक से पेमेंट किया तो क्या लिख दोगे, टू बैंक। सर मान लो उधार है तो, अरे तो ठीक है, जिससे भी उधार है उसका आप नाम लिख देना, वेंडर। हमने क्या लिख दिया, वेंडर। अब जैसे तुमने मोहन लाल से खरीदा तो क्या लिखोगे, assets account debit to Mohan Lal.
सर आ, मशीन खरीदी है, मशीन, मशीन तो क्या हो, एसेट्स लिखेंगे कि मशीन लिखेंगे? तो बेटा एसेट्स का नाम लिखो, क्या? मशीन, यानी मशीन अकाउंट डेबिट टू। अब बताओ किससे खरीदे हो, कैश से, बैंक से या वेंडर से? सर वेंडर से, तो machine account debit to Mohanlal. बात समझ में आ गई? तो जो आप एसेट्स खरीदेंगे उसका नाम आपको यहाँ पे लिखना रहेगा। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? कोई समस्या तो नहीं? चलो अब दूसरी एंट्री देखो, जब आपकी एसेट्स क्या की गई है, डेप्रिसिएट हुई है। तो अगर एसेट्स डेप्रिसिएट होती है तो जरा बताओ डेप्रिसिएशन आपके लिए क्या है, एक्सपेंस है ना? तो एक्सपेंस का बैलेंस ऑलवेज हम क्या करते हैं सर, डेबिट करते हैं। यानी हमारी एंट्री क्या होगी, depreciation account debit to assets account. यानी इसकी वजह से आपकी एसेट्स की वैल्यू क्या हो जा रही है, रिड्यूस हो जा रही है ना। और जर्नल एंट्री में मैंने आपको बताया है कि भैया जो भी एसेट्स कम होता है उसको, उसके बैलेंस को हम क्या कर देते हैं, क्रेडिट, सॉरी क्या कर देते हैं, क्रेडिट कर देते हैं। क्या कर देते हैं, क्रेडिट। सर नरेशन तो नहीं लिखा रहे हो आप, क्वेश्चन में नहीं आए, एग्जाम में नहीं आएगा क्या? अरे बाबू ये, ये, ये बगलिया में क्या लिखा है, ये क्या लिखा है, ये क्या लिखा है, यही यहीं पे कॉपी कर देना, बस हो गया नरेशन। हाँ सर एग्जाम में नंबर मिल जाएगा। अरे ना मिले तो बताना हमें, हम आके दिलाएंगे, ठीक है, मिलेगा, हंड्रेड परसेंट मिलेगा बेटा। क्लियर हो गया पॉइंट। अब देखो ये तो हो गया डेप्रिसिएशन ऑफ एसेट्स। फिर उसके बाद इस डेप्रिसिएशन को हमें ट्रांसफर करना है। सर कहाँ ट्रांसफर करना है, प्रॉफिट एंड लॉस में। अब आप लोग एक बात बताओ, आप लोगों ने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट पढ़ा ही होगा, जरा सोच के बताओ डेप्रिसिएशन किस साइड जाता था, डेबिट साइड या क्रेडिट साइड? सर डेप्रिसिएशन को हम डेबिट साइड लिखते थे, यानी पीएल के लेजर में डेप्रिसिएशन क्या होता था, डेबिट। तो अगर पीएल के लेजर में डेबिट है तो जर्नल एंट्री में वो ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे हम क्या एंट्री लिखेंगे बेटा, profit and loss account debit to depreciation account. बताइए बेटा जी समझ में आ गया कि नहीं आ गया? बस सिंपल सा ही तो कॉन्सेप्ट है, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है भाई। बात क्लियर हो गई कि नहीं क्लियर हो गई? हो गया, कहानी खत्म हो गई सर कहानी। सर और भी कुछ है क्या? हाँ थोड़ा थोड़ा है कुछ। सर क्या थोड़ा थोड़ा है बता दीजिए। तो चलिए फिर अगली एंट्री की तरफ चलते हैं। अभी लास्ट दो एंट्री और बची है। सर कौन सी? अरे एसेट्स को बेचना भी तो है, एसेट्स को क्या करना है, बेचना भी तो है, उसकी भी तो एंट्री सीखनी है हमें। अब देखो, अब जैसे जब आप एसेट्स बेचते हो, एसेट्स सोल्ड, एसेट्स सोल्ड, तो जब आप एसेट्स को सोल्ड करते हो तो एसेट्स को सोल्ड आप दो तरीके से करते हो। कैसे? In case of profit.
In case of profit यानी प्रॉफिट में बेच दिए, या फिर in case of loss. In case of क्या बेटा, लॉस। जैसे समझो एसेट्स की वैल्यू बीस हजार थी, एसेट्स की वैल्यू कितनी थी, बीस हजार थी, और ये जो बीस हजार आया है ये आफ्टर डेप्रिसिएशन आया है। बात सुनिएगा, ये जो वैल्यू आई है वो कब आई है, आफ्टर द डेप्रिसिएशन। मेरे बच्चे हाथ जोड़ के एक निवेदन करता हूं कि जब भी, भी आप एसेट्स को बेचिएगा उसमें से सबसे पहले आप डेप्रिसिएशन घटा दीजिएगा। अक्सर गलती यही होती है, बच्चे क्या करते हैं कि जैसे मान लीजिए एक एसेट्स है, एक जनवरी की एसेट्स है, उसका वैल्यू है मान लीजिए यही क्वेश्चन है बीस हज़ार है, उसको आप तीन महीने के बाद बेच रहे हो, तो बच्चे क्या करते हैं कि बीस हज़ार में से ही डायरेक्ट माइनस कर देते हैं। ऐसा नहीं करना है आपको। अगर आप तीन महीने भी एसेट्स को यूज़ कर रहे हो, एक महीने भी यूज़ कर रहे हो, तो भी आपको डेप्रिसिएशन क्या करना है, कैलकुलेट करना है। यानी before the sale depreciation must be deducted, before the sale depreciation must be deducted. बताओ बच्चे समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो अब देखो आपने क्या किया कि बीस हजार की एसेट्स थी, आपने इसको पच्चीस हजार में बेच दिया। आपने, आपको इसने, आपने इसको कितने में बेच दिया? ऑब्वियसली आपको क्या हो गया, प्रॉफिट हो गया कि लॉस हो गया? कितने का प्रॉफिट हुआ बच्चे? फाइव थाउजेंड का। तो अब देखिए आपको पै-, पैसा कितना मिला होगा, कैश अकाउंट डेबिट कितना, पच्चीस हजार। आपके पास एसेट्स कितने की गई, टू एसेट्स, कितने की एसेट्स गई, बीस हजार की। और आपको प्रॉफिट कितना हो गया, क्या लिखेंगे, प्रॉफिट ऑन सेल। तो प्रॉफिट ऑन सेल बच्चे कितना हो जाएगा, पाँच हजार। समझ में आ गया, कोई दिक्कत तो नहीं, क्लियर? अब देखो तो ये हो गई आपकी एंट्री जब आप एसेट्स को क्या करते हैं, प्रॉफिट में बेच देते हैं। अब मेरे बच्चे मेरी बात सुनो ध्यान से कि अगर हम सर लॉस में बेच दें, ऐसा भी हो सकता है कि नहीं हो सकता? नॉर्मल केस में ऐसा ही होगा, बहुत कम चांस है कि आप प्रॉफिट में बेचो, अक्सर लॉस ही लॉस होता है हमारे पास। कोई दिक्कत नहीं, इसको भी देख लेते हैं। अब मान लीजिए आपने इसको पंद्रह हज़ार में बेच दिया, या पंद्रह नहीं, इसको आपने अठारह हज़ार में बेच दिया, तो बच्चे ज़रा बताओ आपको लॉस कितने का हुआ? भाई बीस का था, अठारह में बेचा, यानी दो हज़ार का क्या हो गया आपको, लॉस हो गया। एंट्री देखो बच्चे, क्या एंट्री होगी, कैश अकाउंट डेबिट कितने से, अठारह हज़ार से। अब मशीन कितने से गई है आपकी, टू एसेट्स कितने की गई है, टू एसेट्स कितने से, बीस हज़ार से। अब लॉस का बैलेंस हम किधर लिखते हैं, डेबिट ना, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, लॉस ऑन सेल।
Account debit. कितने से बच्चे? 2000 से। बताओ कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है आपका डेप्रिसिएशन का। ये मान के चलो आप कि डेप्रिसिएशन नाम का चैप्टर अगर आपके क्वेश्चन में आए, आपके एग्जाम में आए, तो आप समझ लेना कि आपने पिछले जन्म में पक्का कोई पुण्य किया है, पक्का कोई पुण्य किया है कि आपको फ्री का नंबर मिल रहा है। इसमें कोई कैलकुलेशन ही नहीं है भैया, इससे ज़्यादा कैलकुलेशन तो आपका बिल ऑफ एक्सचेंज में है, इससे ज़्यादा कैलकुलेशन तो बैंक रिकंसिलेशन में है, इसमें तो कुछ नहीं है यार। चार ठो एंट्री याद रखनी है और चार एंट्री के बाद ये समझ लेना है कि प्रॉफिट होना है कि क्या होना है, लॉस होना है। बात समझ में आ गई। अब देखिए यहाँ पे कई बार आपसे एक सवाल पूछेगा कि prepare the ledger account, prepare the क्या, लेजर Account. तो जब क्वेश्चन ये कहे कि प्रिपेयर द लेजर Account, तो तीन Account आपको बनाने होते हैं। एक आपको एसेट्स Account बनाना होता है, तीन नहीं वैसे बेसिकली दो Account होते हैं। एक आपका क्या हो गया बच्चे, एसेट्स Account हो गया, एक हो गया आपका प्रॉफिट एंड लॉस Account हो गया, चलो मैं तीसरा Account भी बता देता हूं, और एक हो गया आपका क्या, डेप्रिसिएशन Account. ये तीन Account का आपको क्या बनाना पड़ता है, लेजर Account बनाना पड़ता है, लेजर बनाना पड़ता है। बात समझ में आ गई। अब कुछ बच्चे कहेंगे सर वो मशीन वाला, अरे मालिक एसेट्स लिखा है, एसेट्स मतलब ही मशीन होगा, एसेट्स मतलब ही फर्नीचर फिक्चर होगा, एसेट्स मतलब ही हवाई जहाज होगा, ट्रक होगा, जेसीबी होगा, जो आप मान लीजिए। समझ में आ गया भैया? चलिए फिर तो जब आप एसेट्स Account बनाएंगे तो एसेट्स Account बनाने के लिए मैं आपको बता देता हूं, आपको आपका लेजर, आपको आपकी जर्नल एंट्री याद होनी चाहिए, आपको आपकी जर्नल एंट्री आनी चाहिए। तो ये रहा हमारा फॉर्मेट लेजर का, हम बना देते हैं। ये हो गया हमारा क्या, डेट, ये हो गया हमारा पर्टिकुलर, ये हो गया हमारा अमाउंट, फिर ये हो गया हमारा डेट, ये हो गया पर्टिकुलर, ये फिर क्या हो गया हमारा अमाउंट, ये हो गया डेट, ये हो गया पर्टिकुलर, ये हो गया बच्चे अमाउंट, ये हो गया आपका डेट, ये हो गया पर्टिकुलर, और ये क्या हो गया बच्चे हमारा अमाउंट। बात क्लियर हो गई। अब देखिए जर्नल एंट्री, पहली जर्नल एंट्री उठा के देखिए बच्चे, आपने क्या एंट्री की थी? आपने एंट्री किया था जब आप एसेट्स खरीद रहे हैं, क्या एंट्री किया था आपने? Assets account debit to cash, bank या वेंडर। अब लेजर का सेम वही रूल आपको फॉलो करना है। लेजर का रूल याद है ना? लेजर का रूल क्या कहता है? नहीं पढ़े हो, प्लेलिस्ट बनाई है भैया, आपके लिए बनाई है, पढ़ना है आपको, पेपर देना है, नंबर अच्छे लाने हैं, बारह में आना है और फिर से मुझसे पढ़ना है, है ना। चलिए कोई बात नहीं। तो देखिए रूल क्या कहता है कि जो चीज़ जिसका आप Account बनाते हैं उसके अपोजिट साइड वाले को आपको क्या करते हो, ट्रांसफर करते हो।
अगर आप एसेट्स Account बना रहे हो तो उसके अपोजिट साइड में कौन है? ध्यान से समझो बच्चे, ध्यान से समझो भाई, एसेट्स Account बना रहे हो तो उसके अपोजिट कौन है? सर कैश है, बैंक है, वेंडर है, तो उसको, उसको ही ट्रांसफर करना है। और जो चीज जर्नल एंट्री में डेबिट होती है वो लेजर में क्रेडिट हो जाती है, और जो क्रेडिट होती है वो क्या हो जाती है? डेबिट। तो जर्नल एंट्री में वो क्रेडिट था तो यहाँ पे आके वो क्या हो जाएगा? डेबिट। यानी आप यहाँ पे क्या लिखोगे बच्चे? आप यहाँ पे लिखोगे टू कैश, और अगर बैंक से लिखा होगा तो टू बैंक, और अगर उधार होगा तो क्या लिखेंगे? वेंडर। बात समझ में आ गई बच्चे? अब फिर उसके बाद अब दूसरी एंट्री देखो, दूसरी एंट्री क्या थी सर? जब हम डेप्रिसिएशन चार्ज करते थे तो दूसरी एंट्री अगर डेप्रिसिएशन चार्ज करते थे तो क्या एंट्री होगी? Depreciation account debit to assets. तो एसेट्स Account ही बना रहे हैं हम, तो अपोजिट क्या है आपका? डेप्रिसिएशन। अब डेप्रिसिएशन यहाँ डेबिट है तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा? क्रेडिट में हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? और ये एंट्री हम कब करेंगे? एंड ऑफ द ईयर करेंगे। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? बाई डेप्रिसिएशन। बताइए बच्चे समझ में आ गया कि नहीं आ गया? और फिर उसके बाद कुछ नहीं करना है, बैलेंस सीडी पता कर लेनी है। क्या पता कर लेनी है? बैलेंस सीडी। लीजिए आपका पहले साल का मशीन Account बन के क्या हो गया? तैयार हो गया बच्चा। मशीन Account बन के क्या हो गया आपका? तैयार हो गया। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? खत्म कहानी, इससे ज्यादा कुछ नहीं है, खत्म कहानी। कसम से, अम्मा कसम नहीं, अम्मा कसम नहीं, अम्मा कसम नहीं, एक पॉइंट और समझना है बस। अरे जब एसेट्स आप बेचे थे, जब एसेट्स क्या किए थे? बेचे थे, तो प्रॉफिट हुआ होगा या क्या हुआ होगा? लॉस हुआ होगा। समझ में आया? आओ देख लेते हैं। तो पहले प्रॉफिट वाला देख लेते हैं। तो भाई सबसे पहले क्या करें, हम बैलेंस उतारेंगे यहाँ पे, है ना, नेक्स्ट ईयर, नेक्स्ट ईयर। तो यहाँ पे देखो ये बैलेंस सीडी यहाँ पे क्या हो जाएगी? टू बैलेंस बीडी। हमने बैलेंस क्या किया? ट्रांसफर किया। और मैंने क्या कहा था कि जब आप एसेट्स बेचोगे तो क्या चार्ज करोगे पहले? डेप्रिसिएशन। तो कुछ ना कुछ तो आएगा ही आएगा। एक महीना का है सर, क्या एक दिन का आया तो, तो मुस्कुराना, मुस्कुराना और अपना सर एक बार दीवार में मार देना। सर काहे सर? काहे कि उस केस में आपको एक बटा तीन सौ पैंसठ करना रहेगा। <laughs> समझ में आया? उस केस में आपको क्या करना पड़ेगा?
ठीक है, एक बटा तीन सौ पैंसठ करना पड़ेगा, मतलब फिर से कैलकुलेशन। ठीक है, तो ऐसा फिलहाल नहीं आने वाला है, महीना में आएगा, परेशान नहीं होना है। ठीक है, तो डेप्रिसिएशन चार्ज करना है, यहाँ पे लिखेंगे कब तक, up to date of sale, date of sale. तो ये डेप्रिसिएशन कब तक जाएगा बेटा, up to date of sale. यहाँ पे क्या लिखेंगे बच्चे, बाई डेप्रिसिएशन। ठीक है, उसके बाद आपने बेचा था, प्रॉफिट में बेचा था, तो प्रॉफिट में अगर बेचा था तो आपने एंट्री क्या की थी जरा बताना। आपने एंट्री किया था cash account debit, assets account debit, sorry cash account debit debit to assets account to profit and loss. तो एसेट्स के अपोजिट क्या है बच्चे, एसेट्स के अपोजिट क्या है सर, कैश। तो यहाँ पे डेबिट है तो यहाँ पे किसमें ट्रांसफर करेंगे, क्रेडिट में। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, बाई कैश। ठीक है बच्चे, और प्रॉफिट है तो ऑब्वियसली बैलेंस किधर जाएगा प्रॉफिट का, क्रेडिट में। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, प्रॉफिट ऑन सेल। और जैसे ही आप प्रॉफिट ऑन सेल लिखेंगे ऑटोमेटिक आपका बैलेंस क्या हो जाएगा, टैली हो जाएगा, आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। बात क्लियर हो गई बच्चे, कोई समस्या, कोई दिक्कत तो नहीं? चलिए फिर देखिए क्या होता है, मैं आपको बताऊं कि जैसे क्या होता है कि आप 60 मिनट में 50 मिनट बहुत ध्यान से पढ़िए, खाली 10 मिनट ना पढ़िए। आप यकीन मानिए ये 50 मिनट खराब हो जाएगा, <laughs> ये 50 मिनट खराब हो जाएगा। अब जैसे ये तो वही बात हो गई बेटा कि पूरी रात जग कर हमने ब्याह किया और सु-, और सुबेरवा विदैये नहीं हुई, तो पूरी रात जगने का कोई फायदा मिला? कोई फायदा नहीं मिला, विदाई नहीं हुई, दो कंटा पलक से मारा गया, भाग यहाँ से। <laughs> ठीक है, तो आप हाँ पूरा पूरा समय दीजिए, जितना भी आप समय दे रहे हैं पूरा समय दीजिए, और अगर समय नहीं दे पा रहे तो वीडियो वहीं पे रोक दीजिए, बाद में फिर समय दीजिए। समझ रहे हैं आप? ठीक है, फिलहाल आगे देखेंगे तो अभी देखो प्रॉफिट वाला केस देख लिया हमने, एक लॉस वाला भी देख लेते हैं। सर लॉस में क्या होगा? लॉस में क्या होगा? कुछ नहीं, पहले डेट वाला फॉर्मेट तो बनाओ। डेट हो गया, फिर क्या हो गया, पर्टिकुलर हो गया, फिर क्या हो गया, अमाउंट हो गया, फिर क्या हो गया बच्चे, डेट हो गया, फिर क्या हो गया बच्चे, पर्टिकुलर हो गया, और फिर लास्ट में आपका क्या हो गया, अमाउंट। ठीक है, समझो ध्यान से। तो आपने यहाँ पे बैलेंस ट्रांसफर किया टू बैलेंस बीडी। चलिए मैं उस क्वेश्चन को लेकर चलता हूं जिसमें मैंने आपको लॉस कराया था। बीस हजार का था, कितने का था, बीस का था, तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट बैलेंस कितना लिख दूं, बीस हजार का। अब आपने कितने का डेप्रिसिएशन का चार्ज किया, मान लीजिए आपने दो हजार डेप्रिसिएशन काट दिया, ठीक है। अब डेट ऑफ सेल, यहाँ पे मैं क्या लिख दे रहा हूं, डेट ऑफ सेल।
चलिए देखेंगे। तो डेट ऑफ सेल आपका कितना है बच्चे? ठीक है, तो आ, लग रहा है डाटा उड़ गया, कोई बात नहीं, बस एक मिनट देखिए। तो आ, ये हो गया आपका डेट, ये हो गया आपका क्या पर्टिकुलर, ये हो गया आपका क्या अमाउंट, डेट, पर्टिकुलर, ये हो गया आपका क्या अमाउंट। ठीक है, तो हम उसी एग्जाम्पल को लेके चलते हैं। आपने एसेट्स ट्रांसफ़र किया टू बैलेंस बीडी, कितने से बच्चे? बीस हज़ार से। अब date of sale, date of sale मान लीजिए आपने कितने का लिया, बाई डेप्रीसिएशन दो हज़ार का, ठीक है, और आपने एसेट्स को बेचा मान लीजिए पंद्रह हज़ार में, ठीक है, तो इसी डेट को बाई बैंक, बाई क्या बैंक पंद्रह हज़ार। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो इधर बैलेंस कितना आ रहा है सत्रह, इधर बैलेंस कितना आ रहा है बीस, तो मतलब इधर ही आपको क्या लिखना पड़ेगा, बाई लॉस ऑन सेल, क्योंकि आपने एसेट्स बेच दिया है। तो कितने का लॉस हो गया आपको, तीन हज़ार का। अब जैसे ही आप लिखेंगे आपका Account क्या हो जाएगा, टैली हो जाएगा बच्चे, खत्म खत्म, टैली हो जाएगा। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? इतनी बातें समझ में आ गई है। अब आपको सिर्फ दो चीज़ें मुझे करानी है। कंटेंट मैंने आपको सारा समझा दिया, कैसे एंट्री होगी, कैसे लेज़र बनाएंगे, कैसे कैलकुलेशन करेंगे। अब दो चीज़ें बाकी हैं, एक थ्योरी और दूसरा आपका क्या, प्रैक्टिस। तो अभी हम थ्योरी कर लेते हैं, प्रैक्टिस हम नेक्स्ट क्लास में कर लेंगे, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या करते हैं, जल्दी से थ्योरी सारा पढ़ लेते हैं। देखो, जब आप डेप्रिसिएशन की बात करते हो तो डेप्रिसिएशन का मतलब क्या होता है बच्चे? जब आप डेप्रिसिएशन की बात करते हो तो डेप्रिसिएशन का मतलब क्या होता है? Depreciation हम्म, कहता क्या है कि जो आपकी एसेट्स पे, जो आपकी एसेट्स पे क्या करता है बेटा, वैल्यू, जो आपकी एसेट्स को रिड्यूस करता है, जो आपकी एसेट्स की वैल्यू को क्या कर देता है, रिड्यूस कर देता है, वही आपका क्या कहलाता है, डेप्रिसिएशन कहलाता है। ठीक है, फिर कहता है इसमें, कहता है in every business there is the certain assets of fixture are needed to the conduct of the business operation. Some example such as the assets, building, plant, machinery, motor vehicle, furniture, office equipment. Those assets have the, क्या लिखा है बेटा, definite span of the life, यानी हर एसेट्स का एक निश्चित समय है। जैसे इंसानों का एक निश्चित समय है, तो भगवान जाने कितना समय बाकी है। कोई कोई सौ सेंचुरी भी मार देता है, कोई दस से बारह साल में, कोई एक दो महीना में, तो, तो भगवान की नीयत है। लेकिन जब हम एसेट्स की बात करते हैं तो एसेट्स का जो लाइफ होता है वो पहले से ही डिफाइन होता है। आप अपने घर में अगर एक बल्ब भी लेते हो ना, तो उस पर लिखा रहता है कि एक साल पहले खराब हुआ तो नया मिलेगा, एक साल पहले खराब हुआ तो नया मिलेगा। हाँ हाँ, अंदर भैया, पहले मतलब अंदर ही होता है। और एक साल बाद खराब हुआ तो एक काम करा, नया खरीद लिया। यानी लाइफ पहले से निश्चित कर दी कि नहीं कर दी, कर दी। फिर इसमें क्या लिखा है कि जो हमारी एसेट्स की लाइफ डिफाइन, डिफाइंड होती है, और हम क्या करते हैं कि जब एसेट्स को यूज करते हैं तो उसकी वैल्यू क्या होती है बेटा, रिड्यूस होती है कि नहीं होती। क्या लिखा है, fall in the value of, fall in the value and utility of such assets due to the constant use and expire of the time is, uh, terms of the depreciation. Clear हो गया बेटा जी, क्लियर हो गया। अब देखो डेप्रिसिएशन का एक डेफिनेशन आपकी किताब में दिया होगा, चाहे उसको लिख लो चाहे इसको लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद एक पॉइंट और आता है कि सर डेप्रिसिएशन का फीचर बताओ। तो डेप्रिसिएशन का फीचर वही है जो आप पढ़ते आ रहे हो कि डेप्रिसिएशन की वजह से वैल्यू की वैल्यू ऑफ एसेट्स क्या होती है बेटा, कम होती है। वैल्यू ऑफ एसेट्स क्या होती है, कम होती है। साथ ही साथ जो वैल्यू ऑफ एसेट्स है, क्या लिखा है, it's refer to the fall in the value of the assets, this value may or may not be equal to the market value और the cost value of the assets. तीसरा पॉइंट कहता है कि the fall in the value of the assets is the solely, मतलब धीरे धीरे कम होती है, ऐसा नहीं कि इकट्ठे कम हो जाएगी, ऐसा नहीं कि एक के बार में एक लाख खत्म हो जाएगा, नहीं, धीरे धीरे उसकी वैल्यू क्या होगी बेटा, खत्म होगी। हाँ, लेकिन ये हो सकता है कि कभी कभी कुछ ऐसे अनवांटेड इवेंट आ जाएं, आग लग जाए मान लो एसेट्स में, भूकंप आया, एसेट्स के ऊपर पत्थर वत्थर गिर गया है, हो सकता है कि नहीं। तो अगर नॉर्मल कंडीशन है तो एसेट्स की वैल्यू कम रिड्यूस होगी, लेकिन अगर एबनॉर्मल कंडीशन है तो वहां पे एसेट्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, बहुत ज्यादा रिड्यूस हो जाएगी। क्लियर हो गया बेटा, ठीक है। फिर उसके बाद आगे कहता है कि भाई जो एसेट्स की वैल्यू है वो कंटिन्यू आपकी क्या होती रहती है, रिड्यूस होती है यूज करते, यूज करने की वजह से।
और ये तब तक रिड्यूस होती रहेगी जब तक आप उस एसेट्स को क्या करते रहेंगे, यूज़ करते रहेंगे। बात क्लियर हो गई बच्चे? फिर उसके बाद एक पॉइंट और है, कहता है कि सर ऑब्जेक्टिव बताओ डेप्रिसिएशन को चार्ज करने का। तो सबसे पहला ऑब्जेक्टिव ये होता है कि सर हमें एक्चुअल प्रॉफिट को पता करना होता है, यानी ट्रू प्रॉफिट को पता करना होता है। फिर उसके बाद हमें यह भी पता करना होता है कि एसेट्स की वास्तविक लाइफ कितने दिन तक है, एसेट्स कब तक चल सकती है, ठीक है। और तीसरा पॉइंट क्या होता है कि सर हमें एक फंड क्रिएट करना होता है ताकि हमारी एसेट्स जो रिप्लेस हो उसके बदले एक कोई भी नई एसेट्स क्या हो सके, हमारे पास आ सके। फिर उसके बाद एक और पॉइंट होता है कि सर हमें अपनी कैपिटल को भी, भाई कैपिटल क्या, एसेट्स क्या है, कैपिटल नेचर की होती है ना, एसेट्स क्या है आपकी, कैपिटल नेचर की, तो उस कैपिटल नेचर को हमें क्या करना रहता है, ट्रैक करना रहता है। साथ ही साथ स्टैट्यूटरी प्रोविजन है, और स्टैट्यूटरी प्रोविजन मतलब जो वैधानिक है, किसके द्वारा, कंपनी एक्ट, देखो क्या लिखा है, इंडियन कंपनी एक्ट सेक्शन 205 कहता है कि डेप्रिसिएशन काटना क्या है, मस्ट है। बात क्लियर हो गई बच्चे? फिर उसके बाद एक और पॉइंट आता है कि सर कौन कौन से वो फैक्टर हैं जो हमारी डेप्रिसिएशन की वैल्यू को इफेक्ट करते हैं। तो सबसे पहला फैक्टर क्या है कि कॉस्ट ऑफ द एसेट्स, ये तो आप जान ही रहे हो। इस कॉस्ट ऑफ एसेट्स में क्या-क्या शामिल होगा, कहता है installation cost, commission cost, trial run, ये तीनों आपका क्या होगा, ऐड होगा। कोई कैरिंग कॉस्ट होगी तो वो भी आपका क्या होगा, इसमें ऐड किया जाएगा। फिर कहता है estimate useful life of assets both, both in the terms of the time also the utility और यूनिट, ठीक है। फिर कहता है एस्टिमेट द स्क्रैप वैल्यू अगर कुछ है तो, ठीक है। फिर उसके बाद एक और पॉइंट है, कहता है मेथड ऑफ डेप्रिसिएशन, तो मैंने आपको बता ही दिया, दो मेथड आपके लिए हैं, एक आपका क्या है एसएलएम मेथड, दूसरा क्या है आपका डिमिनिशिंग मेथड। ये मेथड आपसे कोई मतलब नहीं है, ठीक है, खत्म। तो अब आपके पास बाकी ये एसएलएम, अ, स्ट्रेट लाइन मेथड की कहानी है, आप इसको बाद में क्या कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। डेप्रिसिएशन देखो आपका क्या होता जा रहा है, अरे एसेट्स, एसेट्स क्या होती जा रही है, डाउन होती जा रही है, और डेप्रिसिएशन का वैल्यू ऑलवेज क्या है, फिक्स है, ठीक है। रिटर्न डाउन मेथड के बारे में भी लिखा है, आप इसको पढ़ सकते हैं। फिर उसके बाद अब एक चीज़ बची है और वो क्या है आपकी प्रैक्टिस, वो हम क्या कराएंगे आपको अगली क्लास में कराएंगे। कई सारे क्वेश्चन आपके सामने हम लेकर आएंगे ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकें। तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। क्लास कैसी लगी इसके बारे में आप हमें ज़रूर बताइए। बताने के लिए आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप हमारी ऑफलाइन क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं जो कि सुल्तानपुर में चलती है तो नीचे दिए गए नंबर पे आप हमें कॉल कर सकते हैं। बाकी आप सभी अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए। मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए जय महादेव।